जय हिंद जय महाराष्ट्र दोस्तों, Real News of india में आपका स्वागत है। मैं सलीम सैयद। आज हम लोग आए हैं 44 लैंड। 44 लैंड पे जो स्कैम चल रहा है तो उसका कुछ हिस्सा पत्थर नगर करके है। उस एरिए में हमारी टीम आई है। उस एरिए में हमारी टीम आके ये तहकीकात कर रही है कि यहाँ पे किस चीज़ की गड़बड़ हो रही है। कुछ दिन पहले, कुछ दिन पहले यहाँ पे पानी का मसला चल रहा था, जिसके लिए हमारे चैनल के माध्यम से इस चीज़ की आवाज़ उठाई थी और हमें फिर ये चीज़ की ताकीद की गई है कि आपने सिक्के का एक पहलू देखा, दूसरा पहलू आपको शायद नहीं पता है। तो हम ये देखना चाहेंगे कि भारत नगर, भारत नगर के लैंड में ऐसा कौन सा कौन से किस्म का स्कैम चालू है, कौन से कौन से घोटाले हैं, वो सामने आएंगे। Real News of india की टीम की नज़र जो है वो 44 लैंड पे है और हर एक, हर एक शख्स से हम ये चीज़ पूछना चाहेंगे जहाँ पे भी हमको घोटाला या गड़बड़ लगेंगी, क्योंकि अगला सवाल आपके लिए होगा। तो आइए हम यहाँ पे शेर मोहम्मद, जिसे हम शेरू बोलते हैं, जो स्लम सेल के अध्यक्ष है और कांग्रेस पार्टी से है, तो आइए हम पूछेंगे उनसे कुछ सवालात। तो आइए हम शेरू जी से पूछना चाहेंगे, क्योंकि कुछ दिन पहले, कुछ महीनों पहले इन पे ये चीज़ का इल्ज़ाम लगा गया था और इन्हें यहाँ तक कि फ़िरौन बोला गया था, यजीद बोला गया था कि इन्होंने पानी के ऊपर कुछ ऑब्जेक्शन उठाए थे। तो इस चीज़ की तहकीकात करेंगे, क्योंकि इनका दावा ये है कि पत्थर नगर की बिल्डिंग जो SRA की है उसे अभी तक सीसी नहीं मिला है। ये इनका दावा है या इनके पास पुरावा है या पेपर है, या ये हम जानने की कोशिश करेंगे। बोलिए शेरू जी, क्या बोलना चाहेंगे?
सबसे पहले तो मैं आपके चैनल के तमाम दर्शकों को मेरा प्यार भरा आदाब। और जैसे कि आपने मुझसे ये सवाल किया है कि पानी का जो मसला है, यहाँ पर कुछ दिनों पहले आप लोगों ने जो वीडियो कवर करके गया था, यहाँ पर की रिपोर्टिंग की थी, जो आवाम इतनी तकलीफ़ में थी कि पानी की जो प्रॉब्लम दिख रही थी। तो आज से दो साल भर पहले भी जब मैंने यही आवाज़ उठाई थी पानी को लेकर कि इनके पास में सीसी नहीं है और बा-, काफ़ी, काफ़ी चीज़ें इनके पास में परमिशन है नहीं, ना फायर ब्रिगेड की परमिशन है, ना ही इनके पास सीसी, ना ही इनके पास में सीवरेज लाइन की परमिशन है, किसी चीज़ की नहीं है, पर लोगों को लाके यहाँ पर ठूस दिया गया। अब पानी का भी वो टाइम पे मसला जो था, तो उसके अंदर भी मैंने यही था कि बीएमसी भी में मैंने लेटर मारे थे, म्हाडा में हर जगह पे मैंने ये किया था, तो वहाँ से निकल के ये आ रहा था कि इनके पास परवानगी ही नहीं है और प्लस इनके ऊपर कई बड़ा बकाया बाकी है पानी का। तो ये लोग जो सर्वाइव कर रहे हैं छोटी-छोटी तकलीफों से, मैं इनकी जड़ से तकलीफ ख़त्म करना चाहता था कि ये पानी की प्रॉब्लम जो है किसी भी इंसान के लिए, उसके लिए तो उसका फंडामेंटल राइट है और पानी तो कम से कम उसको प्रोवाइड कराना चाहिए बिल्डर को।
तो शेरू जी मुझे ये बताइए कि यहाँ के आप एक अकेले रहवासी नहीं है, आप, आप एक अकेले नागरिक नहीं है और कोई भी ऐसा नहीं है जो आपके साथ इस बात पे ऑब्जेक्शन उठाए। जिस तरह से आप जिस पार्टी के सपोर्टर है, आपके जो एमएलए है इस टाइम पे करंट एमएलए आपके जीशान बाबा सिद्दीकी जो है, वो आपके इस कंप्लेंट पे कोई आपको सपोर्ट मिला है, इस बारे में बताएं?
देखिए, मैं आपको स्पष्ट बता देता हूँ, मेरे लिए सबसे ज़्यादा मैं मेरी पार्टी का बहुत लॉयल वफादार कार्यकर्ता हूँ और मेरे लिए मेरी वफादारी मेरी पार्टी और मेरी आवाम के लिए है। मैं किसी व्यक्ति विशेष या किसी नेता का लॉयल नहीं हूँ, मैं अपनी पार्टी और अपनी आवाम का लॉयल हूँ। तो मैं आपको खुलकर बता दूँ कि हमारे आमदार साहब ने हमारा कोई सपोर्ट नहीं किया। हमने लिखत में भी उनको लेटर दिया। हमारे अलावा भारत नगर की और भी कई सोसाइटियों ने उनको राइटिंग में उनको अपनी प्रॉब्लम, अपनी तकलीफ़ों के बारे में बताया, लेकिन आमदार साहब ने पता नहीं क्या वजह रही है जिसके वजह से उन्होंने कभी भी हमसे राब्ता नहीं किया, ना हमसे बात पूछी कि ये जो तकलीफ़ भारत नगर में चल रही है, जो इतने बड़े बड़े स्कैम चल रहे हैं, इससे लेकर हमसे कभी कोई उन्होंने बातचीत करना ही पसंद नहीं किया।
गौर करने वाली बात यह है कि कांग्रेस पार्टी के सपोर्टर है, इनके आमदार ने इनका सपोर्ट नहीं किया, जीशान बाबा सिद्दीकी ने इनका सपोर्ट नहीं किया है। तो आइए पूछेंगे कि कारण क्या है।
देखिए, कारण कई चीज़ें हो सकती है, अलग-अलग तरीके के कारण हो सकता है। वो कारण तो मैं नहीं बता सकता, वो तो आमदार साहब ही बता पाएंगे। बहरहाल, लेकिन यहाँ पर जो अभी सबसे बड़ा जो मसला है जिसके ऊपर आज मैं आपको बाइट दे रहा हूँ, 27 अप्रैल को 2022 में मैंने इस म्हाडा के लैंड के स्कैम को उजागर किया था और म्हाडा का मैंने यहाँ पर बोर्ड लगवाया था, जो आपने रिपोर्ट वो कवर भी की थी, ठीक है। जिस दिन बोर्ड लगा उसी दिन मंत्रालय से 27 अप्रैल को एक ऑर्डर पास हुआ, वो ये कह के कि हमने ये 7643 के ज़मीन पे का 6000 स्क्वायर मीटर के टुकड़े के ऊपर हमने बिल्डर को NOC दे दी है काम करने के लिए। अब जब मैं उसकी तह में उतरा कि आखिर ये इतना बड़ा स्कैम हो कैसे गया और, अ, मंत्रालय ने बिना लोकल आमदार से बातचीत करे, बिना आवाम से बातचीत करे, बिना कोई कानूनी प्रक्रिया को पूरा करते हुए आखिर कैसे इतना बड़ा फैसला मंत्रालय ने लेकर बिल्डर को इतनी बड़ी ज़मीन दे दी जिसके ऊपर म्हाडा के अलॉटेड वगैरह थे, म्हाडा के अलॉटेड दुकानदार सौ सौ साल की लीज वाले लोग वहाँ पर रह रहे थे और इतने सालों से वहाँ पर चल रहा था, उनको कैसे आखिर उठा के दे दिया गया। तो मेरी आवाड़ साहब, मैं बताता हूँ, मैंने आवाड़ साहब से मुलाकात की, उनके बंगले पे भी मुलाकात की, मंत्रालय में मैंने ऐसा कोई मंत्री, चाहे सीएम साहब हो चाहे डिप्यूटी से, हर किसी से मैं, मैं मिला।
तो आपके, आपके हिसाब से, आपके हिसाब से इसमें कौन हो सकता है?
इनफैक्ट प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी जो है अपने हाउसिंग डिपार्टमेंट के, मैं उनसे भी मिला। तो मुझे वहाँ से क्या जवाब दिया गया था कि ये पत्थर नगर की एक सोसाइटी है, रजिस्टर्ड सोसाइटी है पत्थर नगर की, इन्होंने हमारे पास में एक एप्लीकेशन डाला है 11/8/2021 को, और इस एप्लीकेशन में ये दिया गया है कि 7643 के हमारा प्रोजेक्ट आधा रुका हुआ है, 7643 के ऊपर जो हमारे टेनेंट है उनका पुनर्वसन होना बाकी है और किसी कारणवश ये हो नहीं पा रहा है, तो कृपया करके ये जगह हमारे को तुरंत हमारे बिल्डर को दी जाए ताकि यहाँ पर पुनर्वसन का काम जल्दी शुरू हो, जल्द से जल्द हो जाए, लोगों को आसानी हो जाए, राहत मिले करके। और ऐसा दो बार लेटर वहाँ पर मंत्रालय में दिया गया। ये ऐसा मुझे वहाँ पर से मंत्रालय से आरटीआई के अंदर मुझे ये कॉपी बाकायदा दी गई है। ये रही वो आरटीआई से निकाली हुई पत्थर नगर सोसाइटी की कॉपी, ठीक है, जिसमें उन्होंने मांगनी की कि हमें ये काम के लिए जगह दी जाए बिल्डर के लिए।
अब ये आरटीआई निकालने के बाद में हमने पत्थर नगर सोसाइटी के अभी कुछ टाइम पे मैंने पत्थर नगर के लोगों से राब्ता किया, हमारे भी सूत्र कार्यकर्ता है उनसे राब्ता किया, बातचीत करी और मैंने उनके लेटर दिखाया कि भाई साहब ये ऐसा ऐसा आप लोगों ने मांगनी की है और ये बहुत बड़ी स्कैम के अंदर ये फंसी हुई चीज़ है। कल को अगर ये स्कैम खुलता है, फटता है, तो ये तो बिल्डर तो हाथ उठा के खड़ा हो जाएगा, ये आप लोगों के नाम का लेटर हेड यूज़ है, सब कुछ है, तो आप लोगों ने ऐसा कैसा किया, ये आप लोगों की तो चीज़ है नहीं, तो फिर आप लोगों ने क्यों इसके अंदर बढ़ चढ़ के ऐसा हिस्सा। तो वहाँ से तो मुझे ये खबर होती है कि वो लोग कहते हैं कि साहब ये ना लेटर हमारा है, ना ये सिग्नेचर्स हमारी है, ना ही इसमें की हुई मांग हमने कभी की है, ये फेक लेटर मंत्रालय में जमा किया गया है।
ये किसने कहा?
सोसाइटी के लोगों ने। मैंने कहा कि भाई मैं कैसे मान लूँ कि ये सच बात है करके, तो सोसाइटी के लोगों ने और हमारे जो एक याकूब साहब है, प्रोफेसर याकूब सर, मैं जिनके साथ में मिलके वो केस भी जो चल रहा है याकूब भाई का, उसमें भी मैं उनको मदद जो भी है छोटी मोटी जो भी जैसी अपने से बन पड़ती है पेपर वर्क के हिसाब से मैं देते रहता हूँ। तो उन्होंने उनसे भी राब्ता किया सोसाइटी वालों ने, और यही आरटीआई याकूब सर ने भी उनको दिखाया, जब जाके उनको यकीन हुआ तो वो लोगों ने संज्ञान लिया कि भाई नहीं, ये जो गलत हो रहा है हमारी सोसाइटी के नाम से, पत्थर नगर की आवाम के साथ धोखा हो रहा है, देश के साथ धोखा हो रहा है, तो इन लोगों ने तुरंत एक एक्शन लिया और इसी सोसाइटी के लोगों ने ये लेटर बनाया 4 तारीख पहला महीना 2023, और इन्होंने मुख्यमंत्री से लेकर हाउसिंग डिपार्टमेंट से लेकर MHADA, SRA, police station senior साहब, डीसीपी, एसीपी साहब, सभी को ये लोगों ने राइटिंग में लिखकर क्या दिया आप जानते कि हमने ऐसा कोई लेटर मंत्रालय में कभी डाला ही नहीं, और ना ही ये हमारा लेटर है, ना ही ये हमारी सिग्नेचर्स है, और ना ही ये हमारा स्टैम्प है। हमारी प्रॉपर्टी का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है और इसके ऊपर बिल्डर के ऊपर तुरंत एफआईआर हो। ना सिर्फ ये बल्कि उसमें ये भी शिकायतें लिखी हुई है कि बिल्डर के कई गुर्गे, कई गुंडे ऐसे हैं जो पुलिस स्टेशन को मिसयूज़ करते हैं। अब अच्छे और बुरे तो हर फील्ड में होते हैं सर, उसके लिए तो मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन उन्होंने एविडेंस के तौर पे ये सच्चाई उनकी है कि उन्होंने तमाम डिपार्टमेंटों को लेटर साइन और अपने थंब मार के ये लोगों ने लेटर दिए और ये लेटर मुझे मिला। तो मैंने भी इस लेटर के ऊपर कंप्लेंट को उजागर करते हुए मैंने म्हाडा के सीओ साहब और जितने भी म्हाडा के उच्च अधिकारी है वहाँ पर मैंने मेरा अपना ऑब्जेक्शन दर्ज करवाया। ये भी देख लीजिए आप कॉपी कि मैंने वहाँ पर इस लेटर को लेकर के इतना बड़ा स्कैम हुआ है कि जो सोसाइटी बोलती है हमने कभी लेटर डाला ही नहीं, तो सोचिए मंत्रालय ने इतना बड़ा फैसला आखिर कर कैसे लिया, बिना सोसाइटी को बुलाए, उनके साथ मीटिंग करे, बिना उनकी जानकारी के। अच्छा, आरटीआई के अंदर तो जवाब ये भी मिला है मुझे कि इसी सोसाइटी पत्थर नगर की सोसाइटी जो इन लोगों ने 2021 में जो लेटर डाला था उस पर हमने ज्वाइंट मीटिंग किधर ली, SRA के अंदर तमाम अधिकारी थे, लेकिन वहाँ पर सोसाइटी नहीं थी। अरे जिनके घर का पुनर्वसन आप कर रहे हो, जिनके लिए आप करने की कोशिश कर रहे हो, और उनको ही बुलाया नहीं जा रहा है, उनको ही कोई जानकारी नहीं है, कोई मालूमात नहीं है, तो ये स्कैम नहीं है तो क्या हो रहा है?
आपके हिसाब से कौन जिम्मेदार है?
पूरा पूरा प्रशासन जिम्मेदार है, बिल्डर जिम्मेदार है।
बिल्डर का नाम?
बिल्डर यहाँ पर जो भूतपूर्व बिल्डर है और जो एच डी I जो पहले से ही यहाँ पर जो थी, अब उनके जाने के बाद में यहाँ पर कैसे कैसे अजब अजब किस्म के स्कैम तो चल ही रहे, आप देख ही रहे हो।
शेरू जी, हमें ये बताइए कि आम नागरिक जो रहने वाले हैं उस पत्थर नगर के SRA के अंदर, वो आज पानी के लिए परेशान है, तो ये पानी आप जो रोक रहे हैं तो इसका मेन क्या कारण है?
ठीक है, देखिए सर, मैं आपको बता दूं, पानी रोकने की जो ज़ात किसी की भी नहीं है, वो तो मालिक ही है सबका, जो सबकी प्यास बुझाता है। पर मैं आपको कानूनन में बता दूं कि ये जो पानी का जो मसला है, स्पेशली पत्थर नगर के लोगों का, अभी आप सोचिए कि पिछले साल जब मुझे, मुझ पे ये इल्ज़ाम लगाया गया कि मैंने पानी रोका ये करके, ठीक है ना, और ये 27 अप्रैल का जब आप लोगों ने मंत्रालय से पारित करके लाया, ये आप देख सकते हो मेरे पीछे यहाँ पर ये पानी की लाइन खोद के लाके यहाँ पर चैम्बर बना दिया गया है। ये लाइन अभी तक की जुड़ी क्यों नहीं? तो ये पत्थर नगर के मसलों, पत्थर नगर के लोगों का, आवाम का मसला हल होगा तो कब होगा आखिर? और ये कंप्लेंट लेते के साथ में आज ये गुलशन नर्सरी का जो हमारा ग्राउंड है, पहले तो गैर कानूनी तरीके, क्योंकि वो 27 अप्रैल का लेटर ही गैर कानूनी हो गया, उसको तुरंत रद्द होना चाहिए। ये हम पीर के दिन भी हम जाके वहाँ पर ऑब्जेक्शन लेने वाले हैं मंत्रालय में। ये पतरे जो लगाए गए ये भी गैर कानूनी लगाए गए, ये जो डेमोलेशन हुआ म्हाडा का ये भी उसी के हाथ, क्योंकि हम जब भी बात कर रहे थे तो वहाँ पर वो 27 अप्रैल का मंत्रालय का लेटर दिखाते हैं, जो कि झूठ की बुनियाद के ऊपर बनाया है। तो हम यही कह रहे हैं कि देश में देखिए SRA का कानून क्यों लाया गया, देश की तरक्की के लिए लाया गया, देश के गोर गरीबों की तरक्की के लिए लाया गया। आप बताइए 2023 में हम जी रहे हैं, आज SRA के इससे अच्छे तो हम झोपड़ों में थे, झोपड़ों में थे तो कम से कम हमारे पास इज्जत का पानी था, हमारे पास शौचालय थे, हमारे पास सब चीज़ थी। आज बिल्डिंग में जाने के बाद में ना हमारे पास पार्किंग है, ना हमारे बच्चों को खेलने के लिए ग्राउंड है, ना हमारे सीनियर सिटीजन्स को शाम में इवनिंग वॉक के लिए कोई चीज़ है। सिर्फ एक चार पत्थरों का ईंट का एक दरवाजा, मतलब एक खोखा बना के हमको दे दिया गया जी, और इस पर जीने के लिए मजबूर कर दिया गया है, जबकि हमारे अपने फंडामेंटल राइट्स है ना। यहाँ पर अभी सोचिए, अगर खुदा ना खास्ता यहाँ कोई भूकंप आ जाए या कोई आग लग जाए तो आप बताइए क्या सरकार उसका मुआवजा देगी? क्योंकि आप उस बिल्डिंग में रह रहे हो जिस बिल्डिंग के अंदर रहने की परवानगी आपको मिली नहीं है।
ये जो रह रहे हैं ये भी तो आपके साथीदार लोग हैं, आपके जो पुराने ताल्लुकात रहने वाले वो रह रहे हैं ना, तो ये आप बात उन लोग से जागरूक नहीं कर सकते?
ऐसा वो लोग इतने मजबूर है बेचारे, क्योंकि उनको पहले डाल दिया गया प्रीमियर जैसी जगह पे शिफ्टिंग में उनको डाल दिया गया। अच्छा, जो यहाँ पर के जो हकदार है, जो पत्थर नगर के जो साढ़े आठ सौ टेनेंटमेंट है, उनमें से तो देखिए कई क्वांटिटी उनकी कम हो चुकी है। अभी तो ये सब बिल्डर जो फाइलें वाइलें खरीद के जो बेचम बाची, इनका धंधा कारोबार चल रहा है। और सर्वाइव कौन कर रहा है? असल जो पत्थर नगर का रहवासी है, जो पुराने रहवासी जिन्होंने पत्थर नगर को पत्थर नगर के वजूद में लाया, आज वो लोग तकलीफ में जी रहे हैं।
शेरू जी, मेरा बोलने का कारण ये है कि आप ही को ये चीज़ की फ़िक्र क्यों है? आपके जो पार्टी के आपके जो सपोर्टर है, जो आपको सपोर्ट करते हैं, वो क्यों नहीं आ रहे इस चीज़ में बीच में?
नहीं देखिए, मोहल्ले के हिसाब से हमारे मोहल्ले के अंदर जितने भी जो जिम्मेदार लोग हैं, जैसे कि
क्या आपके एमएलए की जिम्मेदारी नहीं है?
जी बिल्कुल जिम्मेदारी बनती है, लेकिन अब वो नहीं कर रहे तो उसको हम क्या मैंने हमने कई बार हमने कई बार कॉल वो फ़ोन तक के नहीं उठाते सर, तो क्या कर सकते हैं उसके अंदर।
आपने कितनी बार फरियाद की है?
हमने हमारे मुंबई अध्यक्ष को भी इस बारे में कंप्लेंट की, हमारे मुंबई अध्यक्ष भी हमको देखते रह गए, बोले अब मैं मैं बोलूँ तो क्या बोलूँ, क्योंकि सब ये चीज़ हेवाई कंडीशन हो चुकी है, ये सब कुछ चीज़ें समझ में नहीं आ रही है कि आखिर हम जाए तो कहाँ जाए। हम खुद इतने अंजसमस में है कि हमको खुद नहीं समझ आ रहा कि हम करें तो क्या करें।
जीशान बाबा सिद्दीकी जो यहाँ के एमएलए है और उनके कार्यकर्ताओं की कंप्लेंट है कि यहाँ के एमएलए यहाँ पे ध्यान नहीं दे रहे, तो आगे इस लैंड का क्या होने वाला है आप हमारे कमेंट बॉक्स पे डालिए। और आइए पूछेंगे अभी हम हम अगला सवाल, क्या बोल- आपके एमएलए सपोर्ट नहीं कर रहे तो इस बारे में आप आपके ऊपर जो है उनसे तो कंप्लेंट करे होंगे?
देखिए, हमारे ऊपर जो लोग थे हमने उनके पास में भी जाके गुहार लगाई और अकेले जाके गुहार नहीं लगाई, मोहल्ले के लोगों को भी लेके जाके गुहार लगाई कि साहब हमारी नहीं, आप कम से कम हमारी आवाम के जो हमको वोट देते, जो हम पे भरोसा करते, आज हमारे को जो हालात में जो छोड़ दिया गया है, इसकी वजह क्या, आखिर गुनाह क्या है? क्या हमने हर बार बढ़ चढ़ के कांग्रेस पार्टी को यहाँ से जीता के लाया, क्या ये सजा है हमारी? क्या यही वजह है क्या हमने हमेशा यहाँ से कांग्रेस पार्टी का आमदार हो, खासदार हो, आप कोई भी इतिहास में उठा के देख लो रिजल्ट, हम चुनाव जीते हो या हारे हो, लेकिन भारत नगर ने हमेशा कांग्रेस पार्टी को भर के वोट दिया है और सबसे ज़्यादा वोट दिया है। लेकिन आज बदले में मिल क्या रहा है? आज मैं मैं एक कार्यकर्ता हूँ,
तो इस बात इस बात का इस बात का अंदाज़ा आपके नेता को नहीं है?
नहीं है ना, क्योंकि वो बाहर से आए हुए, उनको हमारे जज्बात से क्या लेना देना। इससे पहले चांदुरकर साहब थे, कृपा शंकर जी थे, प्रिया दत्त जी थे, ये सब यहाँ से जुड़े हुए लोग थे, यहाँ के सुख दुख से जुड़े हुए लोग थे, उनको यहाँ का सब पता था अच्छा और बुरा। और बाहर से आए हुए आदमी को हमारे दर्द का एहसास क्या होगा सर?
आपका ये स्टेटमेंट आपको पता है क्या ये चीज़ का आपको रिटर्न में रिजल्ट आएगा?
देखिए, मेरी उनसे कोई पर्सनल दुश्मनी तो है नहीं। अरे मेरी पार्टी जब एक उम्मीदवार देती है, मैं एक कार्यकर्ता होने के नाते अपने इलाके में उसको लेकर जाता हूँ, उसको रिप्रेजेंट करता हूँ कि भाई ये हमारा कार्यकर्ता है, नेता है, उनको पार्टी ने टिकट दिया है, इनको वोट दो क्योंकि हम आपके लिए काम करते हैं, सब कुछ करते हैं, एक अच्छा है, नौजवान है।
शेरू जी, आप जो कर रहे हो, जिस तरीके की एक्टिविटी बता रहे हो, जिस तरह से परेशान हो रहे हो, भागम दौड़ी कर रहे हो, तो आपका अगला कदम क्या होगा, उसका रिजल्ट क्या है?
देखिए, इंशाल्लाह बहुत जल्दी मैं आपको एक बहुत अच्छा रिजल्ट दिखाऊंगा कि ऊपर वाले के वहाँ देर है अंधेर नहीं है। और आज भी प्रशासन में कई लोग, ईमानदार लोग काम कर रहे हैं, जिसके वजह से हमने बहुत सी चीज़ों पे ऑर्डर पास करवा लिया है प्रशासन से।
और वो ऑर्डर मैं इस वक्त आपको इसलिए नहीं दिखा रहा हूँ कि हमको मंडे या ट्यूसडे का अपॉइंटमेंट वगैरह दिया गया है। हमारी वहाँ पर लिखित स्वरूप के अंदर वो जाने के बाद में वो ऑर्डर मैं पूरी जनता के सामने खुल के रख दूंगा कि वो ऑर्डर क्या आया है, क्या कार्रवाई की उसके अंदर आदेश दिए गए हैं, वो तमाम चीज़ मैं मेरी अपनी आवाम के सामने लेकर आ जाऊँगा।
Real news of india के दर्शकों को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए, मेरा मकसद गुलशन नर्सरी लाना नहीं है, मेरा मकसद अपना कोई उल्लू सीधा करना नहीं है, मेरा मकसद किसी बिल्डर को डैमेज करना नहीं है। मेरा मकसद अगर कुछ है तो पब्लिक को जागरूक करना। जागरूकता होना बहुत ज़रूरी है। तुम्हारा हक, तुम्हारा फंडामेंटल राइट जो तुम नहीं ले पा रहे हो, मैं बस यही कोशिश में हूँ कि लोगों को उनका फंडामेंटल राइट्स मिले। That's it.
इस मकसद में बिल्डर कहीं आपको जागरूक कर दिया तो?
उससे क्या फ़र्क पड़ता है? ज़िंदगी मौत क्या है, कोई किसी की गारंटी है क्या? सस्ते पे सड़क पे हम रास्ता क्रॉस करते हैं तो उसमें भी रिस्क है। तो देखेंगे, मैं तो बस इतना कहूँगा कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजू है कातिल में है।
बहुत अच्छी बात कही है शेरू जी ने। अब तो शेरू जी की जिस तरीके की फरियाद है कि मुझे खुद ये बात बोलते हुए अच्छा नहीं लग रहा है कि इनके जो नेता है वो खुद इनको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, तो ऐसा होना नहीं चाहिए। और रही बात कि हमारे 44 लैंड, जो भारत नगर का लैंड इस टाइम पे डेंजर जोन में है, जिसे SRA में डाला जा रहा है, तो उसका ही खुलासा करने के लिए हमारी टीम शेरू जी से मिलने आई थी, जिन्होंने ये इशू बताया है कि पत्थर नगर को अभी तक सीसी नहीं मिला। तो वो सीसी के बारे में शेरू जी ने जो स्टेटमेंट दिए हैं, तो हमारा अगला सवाल जो रहेगा वो एमएलए से होगा, उसके बाद जो हमारा सवाल होगा वो सीएम एकनाथ शिंदे जी से होगा कि यहाँ के लैंड पे आपकी नज़र क्यों नहीं है, क्या यहाँ के लोग इंसान नहीं है, क्या यहाँ के लोगों को तकलीफ नहीं है, क्या यहाँ के लोगों को 33(5 में जाने का हक नहीं है? तो हम अगला एपिसोड में शेरू जी के पास फिर आएंगे। इस तब तक जय हिंद, जय महाराष्ट्र।